Welcome to business tycoon. Business tycoon में आपका स्वागत है। मैं हूं aditya Bansal. आज मैं आपको बताऊंगा एक नया आईपीओ आ रहा है, आईसीआईसीआई लोम्बार्ड आईपीओ। इसमें आपको इन्वेस्ट करना है या नहीं करना है, या आईपीओ क्या है, किस कैसा है, इसका ऑब्जेक्टिव है, क्या टर्म एंड कंडीशन है, मैं आपको सब बताऊंगा। आप देख रहे हैं मेरा चैनल। दोस्तों, आईसीआईसीआई लोम्बार्ड आईपीओ दो हज़ार दो में कंपनी शुरू हुई थी और पंद्रह सितंबर को इसका आईपीओ ओपन होगा। ये नॉन लाइफ इंश्योरेंस की कंपनी है जो बहुत बड़ा नाम है। आईसीआईसीआई बैंक उसकी सब्सिडरी कंपनी है और ये प्राइवेट सेक्टर की कंपनी है जो जनरल इंश्योरेंस प्रोवाइड कराती है और आईसीआईसीआई ग्रुप का इसका मेंबर है मेंबर है ये। इसकी रेवेन्यू ग्रोथ चौबीस परसेंट के हिसाब से अगले लास्ट पाँच सालों में बढ़ी है और इसका प्रॉफिट पैंसठ परसेंट दो हज़ार सत्रह तक बढ़ा है। आगे मैं बताऊंगा कि इसमें इसके क्या छिपे हुए तथ्य हैं, क्या ये अच्छा रहेगा, क्या इसकी आईपीओ की जो प्राइस है वो रीजनेबल है। आगे देखिए। उससे पहले हम चलते हैं अपने यूट्यूब चैनल की तरफ। अगर किसी ने मेरे ये पिछले वीडियो नहीं देखे हों तो ज़रूर देखिएगा और ये सारे वीडियो बहुत अच्छे हैं, आप ज़रूर देखिए। और दोस्तों, आईपीओ में अप्लाई करने के लिए आपके पास demet account होना चाहिए। अगर demet account है तो बहुत अच्छी कंपनी में होना चाहिए और नहीं है तो आप जल्दी खुलवा लीजिए। इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। बहुत अच्छा ब्रोकर है, उस पर सभी उसी पे खुलवाते हैं, बहुत अच्छा ब्रोकर है। आगे चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। ये आईपीओ नॉन लाइफ इंश्योरेंस है। ये डायरेक्ट प्रीमियम income दो हज़ार सत्रह है। वर्ष दो हज़ार सत्रह से ये डायरेक्ट प्रीमियम income का स्रोत है। ये अपनी पोजीशन दो हज़ार चार से बहुत अच्छे से बनाए हुए हैं और the first few private sector company to commence operation दो हज़ार दो सौ दो हज़ार दो से ये प्राइवेट सेक्टर कंपनी में आया था कमेंस ऑपरेशन के द्वारा। According to the CRISIL report, CRISIL report ये कहती है they offer company customer a comprehensive and well diversified range. ये कंपनी अपने कस्टमर को बहुत अच्छी रेंज प्रोवाइड करती है, कॉम्प्रहेंसिव व्यापक एंड जल्दी से डाइवर्सिफाइड बहुत अच्छी रेंज, जैसे कि motor, health, crop, weather, fire, personal accident, marine, engineering and liability insurance provide करती है ये कंपनी। इसकी रेंज भी बहुत अच्छी है और इसका मल्टीपल डिस्ट्रीब्यूशन चैनल, इसका चैनल मल्टीपल डिस्ट्रीब्यूशन पे आधारित है। ये आई सी आई सी आई बैंक इसका दो हज़ार इकतीस मार्च दो हज़ार सत्रह तक नौ पॉइंट नौ ट्रिलियन का इसका एसेट हो चुका है। आई सी आई सी आई बैंक की सब्सिडरी के आधार पर दोनों का जॉइंट वेंचर नौ पॉइंट नौ ट्रिलियन इसका पहुंच चुका है। और ये कनाडियन, ये कनाडा की कंपनी है fair fox fox financial holding, इसका उसके साथ इंगेज है, उसकी सब्सिडरी कंपनी है। और ये company property and casualty casualty insurance का बहुत बड़ा नाम है। ये री इंश्योरेंस भी प्रोवाइड करती है और इन्वेस्टमेंट मैनेजमेंट भी प्रोवाइड करती है। इसका यू एस डॉलर में तैंतालीस पॉइंट तीन आठ बिलियन का टोटल एसेट है ये फेयरफॉक्स फाइनेंशियल होल्डिंग का। आगे चलते हैं, ये I P O कब खुलेगा? I P O open होगा पंद्रह सितंबर को और I P O close होगा उन्नीस सितंबर को। फेस वैल्यू इसकी दस रुपये रखी गई है। दोस्तों ये कंपनी ऑफर फॉर सेल करेगी, उसी के आधार पर ये I P O issue आया हुआ है। और ये प्राइवेट सेक्टर बैंक का पहला I P O है। इससे पहले भी एक I P O आया हुआ है और एक कई कंपनियों ने भी अपना अप्लाई कर दिया है सेबी को, उनका अप्रूव होना बाकी है। ये बहुत अच्छा है कि पब्लिक सेंटर, ये प्राइवेट सेक्टर की इंश्योरेंस कंपनियां अपना I P O ला रही हैं। इससे अच्छा व्यापक पैमाने पर अच्छा मार्जिन और अच्छा मुनाफा सब लोगों को मिलेगा। इसका इश्यू प्राइस बैंड छः सौ इक्यावन से छः सौ इकसठ पर शेयर पर रहेगा। इश्यू साइज सत्तावन सौ करोड़ का है।
और इसमें क्या बताया, I C I C Lombard I P O lot size इसका बाईस शेयरों का रहेगा। इसका मिनिमम इन्वेस्टमेंट कम से कम चौदह हज़ार साढ़े चौदह हज़ार रुपये रहेगा। इसके leading manager B O F A Merrill Lynch और I C I C security, I I F L holding, C L C A India, Edelweiss financial service and J M financial. इसकी लिस्टिंग बी एस ई और एन एस ई दोनों पर होगी। आगे देखते हैं इसके क्या ऑब्जेक्ट हैं। The object of the offer are, इस कंपनी के ऑब्जेक्ट क्या फ़ायदे हैं, ये क्या करेगी, लिस्टिंग क्यों करेगी। दोस्तों इसका लिस्टिंग का benefit company on the stock market exchange, इसका स्टॉक एक्सचेंज पे जो लिस्टिंग होगी उसका बेनिफिट जो इक्विटी शेयर अपने शेयर बेच रही है उसको मिलेगा। मतलब कि इसमें इस सेल में आठ करोड़ बासठ लाख सैंतालीस हज़ार एक सौ सतासी इक्विटी शेयर की सेलिंग होगी, जिसमें कुछ आई सी आई सी आई बैंक के हैं और कुछ फेयरफॉक्स फाइनेंशियल होल्डिंग के हैं। और ये दोनों ही इसका लिस्टिंग गेन मिलेगा इनको, और इस कंपनी को इसका लिस्टिंग गेन इसका कुछ नहीं मिलेगा इसमें। बस ये अपने रेवेन्यू और ग्रोथ के आधार पर कंपनी अच्छी तरक्की करेगी और बहुत अच्छा इसका वो है। आगे अपन देखते हैं इसका financial, I C I C I Lombard general insurance limited financial क्या है इसका। दोस्तों इसका टोटल रेवेन्यू चार सौ सोलह करोड़ से बढ़कर नौ सौ तिरासी करोड़ हो चुका है। इसका चौंतीस तैंतीस छत्तीस परसेंट तक दो हज़ार सत्रह तक इसका रेवेन्यू बढ़ा है और प्रॉफिट भी इसका पैंतीस करोड़ से लेके चौंसठ करोड़ छः हज़ार चार सौ अठारह, मतलब छत्तीस परसेंट का पूरा टोटल बढ़ा हुआ है। प्रॉफिट परसेंट सिक्सटी फाइव percent तक इसका प्रॉफिट बढ़ा हुआ है। दो हज़ार तीन दो हज़ार चौदह में तिरानवे परसेंट था, तीन दो हज़ार पंद्रह में अठहत्तर परसेंट प्रॉफिट था और सोलह में उनहत्तर के लगभग था, सत्तर के लगभग <clears throat> जो माइनस में था। दोस्तों इसका रेवेन्यू, इसका प्रॉफिट साल दर साल बढ़ रहा है और इसका पी एक्सपेंस रेशियो भी कम हो रहा है, वो ज़्यादा भी हो रहा है। तो आप कुल मिला के ये कंपनी बहुत अच्छी है फाइनेंशियल इसका। आगे देखते हैं इसकी शक्तियाँ क्या है, की स्ट्रेंथ ऑफ the company. इनकी इस पे I P O में क्यों पैसे लगाना चाहिए, इसकी शक्तियाँ देखते हैं कि इसकी क्या ग्रोथ कर रही है, क्या है इसमें। Consistent market leadership and demonstrate growth, इसकी ग्रोथ कुल मिला के बहुत अच्छी है और ये ग्रोथ में सबसे लीडर है, कंसिस्टेंट बढ़ती चली जा रही है इसकी और बहुत अच्छा डेमोन्स्ट्रेट करे हुए है ये। Diverse product line with multi channel distributor network, ये कई मल्टी चैनल डिस्ट्रीब्यूटर नेटवर्क की पूरी लाइन श्रृंखला बनाए हुए है। Delivering excellence in customer value, इसकी कस्टमर के आगे बहुत अच्छी वैल्यू अपना लगातार एक्सीलेंस प्रदर्शन कर रही है ये। Robust risk selection and management framework, इसका रिस्क एंड मैनेजमेंट फ्रेमवर्क बहुत अच्छा है, ये रिस्क भी लेती है, उसका फ्रेम मैनेजमेंट जो संभालता है वो भी अच्छा है। और ये इन्वेस्टमेंट एंड नई नई टेक्नोलॉजी और नए नए आधार पे ये बिलीव करती है और उसी के आधार पर ये काम करती है और आगे की सोचती है। इसका फोकस आगे की चीज़ों पर हमेशा रहता है और इसका पोर्टफोलियो बहुत स्ट्रॉन्ग है एंड डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो इसका है जो बहुत तगड़ा रहता है। Superior operating and financial performance, बताइए ये अपनी ऑपरेटिंग एंड फाइनेंशियल परफॉर्मेंस से सुपीरियर कंपनी है। और इसके आठवां number experience experienced senior management team and enabling work culture, इसका वर्क कल्चर और इसके सीनियर मैनेजमेंट टीम बहुत एक्सपीरियंस है। जब इनसे बातें हैं कंपनी में तो क्यों ना आगे बढ़ेगी। इसका इन्वेस्ट करने के क्या रीज़न है? पहला तो है कि चौबीस परसेंट की दर से पाँच साल में बढ़ी है इसका रेवेन्यू ग्रोथ, उसका मार्जिन भी सिक्सटी फाइव परसेंट बढ़ा हुआ है। और ये पहली नॉन लाइफ इंश्योरेंस कंपनी है जो India में लिस्ट होने वाली है। दोस्तों इसका I P O बहुत ओवर सब्सक्राइब होगा और I P O ये बड़ा है तो हर लगभग हर प्रयास करने वाले को ज़रूर मिलेगा, वैसे मिलना चाहिए। मैं तो दोस्तों इस I P O में ज़रूर अप्लाई करूँगा और मैं किसी को सलाह नहीं देता कि आप भी अप्लाई करो, बट आप, आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र या अपने सलाहकार से मदद ज़रूर लेना, तभी आप इस I P O में अप्लाई करना। ये मैं अपना बता रहा हूँ कि मैं इसमें I P O में अप्लाई करूँगा।
और I P O में अप्लाई करना चाहिए कि नहीं अपना करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, इसका बेस्ट मेथड मैं अपनी अगली वीडियो में बताऊंगा कि I P O में सिलेक्शन कैसे करना चाहिए। दोस्तों ये वीडियो अगर पसंद आया हो तो आप इसको लाइक एंड सब्सक्राइब मेरे चैनल को ज़रूर करिए और नीचे कमेंट में कोई भी सवाल हो पूछ सकते हैं। और आगे आप कौन सी वीडियो किस चीज़ पर आप जानकारी चाहते हैं उसका भी मुझे बताइए। दोस्तों आप कमेंट नहीं करते हैं, कमेंट ज़रूर कीजिए, जिससे मेरी कुछ लगन आपके कमेंट देखकर बढ़ेगी। Thank you, bye bye.